नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के बारे में। अब बात करते हैं हम लोग इतिहास के बारे में, मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में इतिहास को देखते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं पूर्व पाषाण युग के। इस युग के विशेष औजार बिना मैट अथवा लकड़ी के बेंट वाले हस्त कुठार के अतिरिक्त खुरचनी, मुष्टि कुठार, क्रोड़ मध्य प्रदेश के विभिन्न स्थलों पर पाए गए। पूर्व पाषाण युगीन स्थल मध्य प्रदेश में नर्मदा घाटी, चंबल घाटी, बेतवा घाटी, सोनार घाटी, सोनार घाटी में धोगरा, हैरात, नरसिंहगढ़, मारियागढ़, सोन घाटी, भीमबेटका की गुफाएं आदि पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश में ही है सब। होशंगाबाद और नरसिंहपुर के बीच मध्य नर्मदा घाटी जीवाश्म प्राप्ति के कारण प्रसिद्ध है। नरसिंहपुर, देवकछार, बरमान घाट ऊपरी नर्मदा के अमरकंटक से हरदा के मध्य, जबलपुर भंडाघाट से स्तनधारी पशुओं के जीवाश्म प्राप्त हुए। आगे बात करते हैं, नरसिंहपुर के निकट से नवीन खोज के तहत एक खोपड़ी का जीवाश्म मिला है। भीमबेटका एवं रीवा के क्षेत्र से छुरी एवं छैनी मिली है। सोन घाटी के क्षेत्र में निसार अहमद ने अनेक स्थलों से पूर्व पाषाणकालीन औजार प्राप्त किए हैं। अब बात करते हैं मध्य पाषाण युग के बारे में। मध्य पाषाण युग, इस युग में जैस्पर, चैट, क्वार्ट्ज, फ्लिंट आदि उच्च कोटि के पत्थरों से बने औजारों में खुरचनिया, नोक, बेदनी प्रमुख हैं। ये औजार मध्य प्रदेश में नर्मदा, चंबल, बेतवा एवं इनकी सहायक नदियों की घाटियों में पाए जाते हैं। इसके अंतर्गत प्रमुख जिले हैं जबलपुर, सागर, मंदसौर, सीधी, पूर्व तथा पश्चिम निमाड़, विदिशा, नरसिंहगढ़, नरसिंहपुर। बात करते हैं कायथा। कायथा ये उज्जैन में है, सिंध नदी के तट पर है। वराह मिहिर की जन्मस्थली भी है कायथा। फिर है एरण, ये सागर में है। प्राचीन नाम एरिकीड है इसका। भानुगुप्त का अभिलेख भी है यही एरण में। फिर है नौदा टोली महेश्वर धार में है, नर्मदा नदी के तट पर है। विदेशियों के आप्रवास के साक्ष्य हैं। फिर है नांगदा उज्जैन में।
चंबल तट पर है। माइकोलियस के साक्ष्य मिले यहाँ से। फिर है खेड़ीनामा, ये होशंगाबाद में 1500 ईस्वी के पूर्व के साक्ष्य मिले यहाँ, ईसा पूर्व के। बी बी मिश्र ने भीमबेटका रायसेन में इस युग के ब्लेड अवयवों के विकास को अनुरेखित किया है। आदमगढ़ में पालतू जानवरों की हड्डियां बड़ी मात्रा में पाई गई। आगे देखते हैं उत्तर पाषाण युग। उत्तर पाषाण युग, इस युग के जैस्पर, कैल्सिडोनी तथा क्वार्ट्ज पत्थरों से बने सल, कोड़, फलक, बेदनी, समलंब, तिकोने तथा अर्धचंद्राकार लघुरूपता वाले औजार मध्य प्रदेश में पूर्व निमाड़, शहडोल, मंदसौर, होशंगाबाद, उज्जैन, जबलपुर, इंदौर, पन्ना, धार, विदिशा इत्यादि जिलों से प्राप्त हुए। आदमगढ़ होशंगाबाद से इस युग की सीप से बनी वस्तुएं मिली हैं, जिसकी तिथि लगभग 5500 ईसा पूर्व है, 5500 ईसा पूर्व। फिर आता है नवपाषाण युग। नवपाषाण युग, इस युग के प्रमुख औजार सल्ट, कुल्हाड़ी, बसूला इत्यादि है। पॉलिशदार रूप में मध्य प्रदेश के सागर, एरण, गढ़ी मुरीला, जबलपुर में मुनई, कुंडम, बुरचेंका, दमोह में हटा, होशंगाबाद, छतरपुर में जतकारा जिलों में पाए गए। इस युग में मनुष्य कृषि, पशुपालन, मृदभांड बनाना, वस्त्र निर्माण, गृह निर्माण, अस्त्र शस्त्र एवं अग्नि का प्रयोग करना सीखा। फिर है ताम्र पाषाण युग। मध्य प्रदेश में हड़प्पा सभ्यता के अवशेष नहीं प्राप्त हुए, याद रखना, मध्य प्रदेश में हड़प्पा सभ्यता के अवशेष नहीं प्राप्त हुए, परंतु हड़प्पा सभ्यता के बाद ताम्र पाषाण युग के अवशेष मालवा क्षेत्र के नागदा, नवदाटोली, कायथा, आरवा, एरण, बेसनगर आदि से प्राप्त हुए। आरवा मंदसौर में है ये। ताम्र पाषाण से लेकर गुप्त काल तक के साक्ष्य मिले हुए। डांगवाला ये उज्जैन में है, ताम्र पाषाण बस्ती मिली है। नवदाटोली एवं महेश्वर के अवशेष 1600 ईसा पूर्व से 1440, 1660 ईसा पूर्व से 1440 ईसा पूर्व तक। एरण के अवशेष 2000 ईसा पूर्व से 700 ईसा पूर्व तक। बेसनगर के अवशेष 1100 से ईसा पूर्व से 900 ईसा पूर्व तक। कायथा के अवशेष 2015 ईसा पूर्व से 1380 ईसा पूर्व के स्तरीय प्रमाण उपलब्ध कराते हैं। कायथा से मोटे और मजबूत ब्राउन सिल्वर बियर नामक मृदभांड पाए गए। मालवा के मृदभांड हल्के पीले एवं नारंगी रंग के हैं, जिनमें काले गहरे भूरे रंग से चित्रकारी है। आगे बात करते हैं प्रमुख स्थलों के बारे में और उनके खोजकर्ता। प्रमुख स्थल और उनके खोजकर्ता। महादेव पिपरिया ये नर्मदा घाटी के किनारे है। 860 औजार मिले यहाँ से। खोज करता है सुपेकर। फिर हथनौरा होशंगाबाद नर्मदा नदी के किनारे है। नरम देवशिष मानव की खोपड़ी मिली है यहाँ। HD Sankalia और मेक ब्राउन है इसके खोजकर्ता। फिर है मंदसौर चंबल घाटी प्रो उपकरण मिले यहाँ से। यहाँ से प्रोफेसर वाकड़कर ने यहाँ खोज की। भीमबेटका नर्मदा नदी के किनारे, यहाँ से ब्लेड उपकरण मिले हैं। DB Mishra इसके खोजकर्ता थे। आदमगढ़ शैलाशय होशंगाबाद में है। 25,000 लघु पाषाण उपकरण मिले यहाँ से। DB Joshi ने इसकी खोज करता थे। अब बात करते हैं हम लोग लोह युग की बात। मध्य प्रदेश के कुछ उत्तरोत्तर भाग जैसे ग्वालियर, भिंड, मुरैना में लोह युग के घोतक, धूसर, चित्रित मृदभांड अवशेष पाए गए, जो लगभग 1000 ईसा पूर्व में के हैं। महापाषाण युग। दक्षिण भारत के प्रसिद्ध महापाषाणीय स्मारक मेगालिथ के कुछ उदाहरण मध्य प्रदेश के दुर्ग, रायपुर, सिवनी, रीवा क्षेत्रों में मिलते हैं। वैदिक युग। मध्य प्रदेश से संबंधित किसी भी ऐतिहासिक तथ्य का समावेश ऋग्वेद में नहीं है। याद रखिए, मध्य प्रदेश से संबंधित किसी भी ऐतिहासिक तथ्य का समावेश ऋग्वेद में नहीं है। उत्तर वैदिक काल में कुछ अनार, विशेषकर निषाद जाति लोगों का ऐतरेय ब्राह्मण में उल्लेख है, जो मध्य प्रदेश के घने जंगलों में निवास करते थे। अब बात करते हैं महाकाव्य काल की। कारुस वंश। मनुपुत्र कारुस संस्थापक था इसका। क्षेत्रफल क्षेत्र था बघेलखंड।
फिर है चंदवंश, एल साम्राज्य, इसके संस्थापक सोम या चंद थे। महाराजा यायाति चंद साम्राज्य में 5 पुत्रों में बटा। फिर है इक्ष्वाकु वंश, दंडकारण्य राज्य, इसके संस्थापक थे मनुपुत्र इक्ष्वाकु। इक्ष्वाकु चक्रवर्ती मंधाता, इसके एक पुत्र पुरुकुत्सु ने महाभारत के नाग राजाओं को गंधर्वों के खिलाफ सहायता की थी। इक्ष्वाकु के पुत्र दंडक का राज्य मध्य प्रदेश के दक्षिण क्षेत्र पर था, जो बाद में दंडकारण्य कहलाया। रामायण के राम वनवास के समय जिस दंडक वन में रहे वह छत्तीसगढ़ राज्य के बस्तर जिले का दंडकारण्य क्षेत्र ही है। फिर है साम्राज्य महेश्वर में, इसके संस्थापक थे यदुपुत्र हे है। राजधानी थी महिष्मती, महेश्वरधार। मध्य प्रदेश में हेय वंशी राजा कीर्तवीर ने लंका नरेश रावण को परास्त किया था। याद रखना, मध्य प्रदेश के हेय वंशी राजा कीर्तवीर ने लंका नरेश रावण को परास्त किया था। हेहर वंशी राजा महिष्म ने नर्मदा नदी के तट पर महिष्मती नामक नगर बसाया था। राम ने चित्रकूट सतना में तुलसीदास जी को दर्शन दिए थे। राम का अधिकांश वनवास समय दंडकारण्य बस्तर में है। आगे बात करते हैं। वाल्मीकि आश्रम टोंस या तमसा नदी पर सतना में है। रावण की लंका जबलपुर या अमरकंटक के निकट है। सतपुड़ा में निषाद राज्य, दक्षिण कौशल छत्तीसगढ़ परशु का शासन था। महाकाव्य काल में यादव वंशीय राजा मधु का उल्लेख मिलता है। राजा मधु अयोध्या के शासक दशरथ के समकालीन थे। शंभुधाती शत्रुघ्न का पुत्र विदिशा पर शासन किया इसने। महाभारत युद्ध में पांडवों की तरफ से भाग लेने वाले मध्य प्रदेश के राज्य थे वत्स, चेदी, कारुस, दसाड़, मत्स्य, बंगेलखंड और बुंदेलखंड के क्षेत्र थे। महाभारत युद्ध में कौरवों की तरफ से भाग लेने वाले राज्य थे महिष्मती, अवंती, भोज, अंथक, अथंक, निषक और वैष्णी। रामायण में दंडकारण्य वनों का उल्लेख मिलता है। परशुराम राजा जगदग्नि के पुत्र थे, जिनके नाम पर जाना पाव महू है। निषाद जाति का राज सतपुड़ा और विंध्याचल के जंगलों में था।
शत्रुघ्न प्रभु राम के छोटे भाई के पुत्र शंभु छाती का शासन विदिशा राजधानी कुरावती पर था। जनश्रुति है कि मध्य प्रदेश के पन्ना राज्य की नींव भगवान राम के पुत्र कुश के वंशजों में ने रखी थी। ठीक है, आगे बात करते हैं हम लोग महाजनपदों के बारे में। महाजनपद छठी सदी ईसा पूर्व में भारत के 16 महाजनपदों में से दो चैदी और अवंती, चैदी और अवंती मध्य प्रदेश में थे। अवंती जनपद दो प्रांतों में विभक्त था। उत्तरी जनपद, इसकी राजधानी थी उज्जैनी। दक्षिणी जनपद, इसकी राजधानी थी महिष्मती। चंड प्रघोत और पालक अवंती के प्रसिद्ध शासक बौद्धकालीन हुए। आगे बात करते हैं मौर्य युग की, 323 ईसा पूर्व से 187 ईसा पूर्व। अशोक की बात करते हैं। विदिशा की महादेवी से विवाह किया अशोक ने। सांची का स्तूप का निर्माण करवाया अशोक ने। वेस्ट टेकरी उज्जैन का निर्माण करवाया था अशोक ने। अशोक मौर्य राजा बनने के पूर्व अवंती नामक चक्र प्रांत का शासक था। ये बौद्ध ग्रंथ दीपवंश के अनुसार है। फाह्यान के अनुसार अशोक ने 84,000 स्तूपों का निर्माण कराया था। आगे बात करते हैं गुर्जरा दतिया अभिलेख में अशोक का नाम उल्लेख है। अशोक के दो अभिलेख मध्य प्रदेश के रूपनाथ जबलपुर और गुर्जरा दतिया में से मिलते हैं। अब बात करते हैं हम लोग मौर्य काल के बारे में, मौर्योत्तर काल के बारे में। मौर्योत्तर काल तो इसमें शुंग काल आया 187 से 75 ईसा पूर्व। हर्षचरित तथा पुराणों के अनुसार 184 से 85 ईसा पूर्व के शुंग वंश के संस्थापक पुष्यमित्र शुंग ने युवराज अग्निमित्र को पूर्वी मालवा की राजधानी विदिशा का शासक बनाकर भेजा। विदिशा बेसनगर में अग्निमित्र हेलियोडोरस का गरुड़ स्तंभ राजा भागभद्र के समय इसका निर्माण हुआ। शुंग काल में पुष्यमित्र शुंग ने विदिशा को अपनी राजधानी व सांची के स्तूप के तोरण द्वार बनवाए थे। फिर आता है सातवाहन शासक।
सातवाहन काल। सातवाहनों का उल्लेख सांची के लेख में मिलता है। इंडो यूनानी मिनेंडर के सिक्के बालाघाट से मिले। सांची स्तूप की वेदिका पर उत्कीर्ण लेख में सातवाहन शासक सातकर्णी प्रथम के 72 ईसा पूर्व में पूर्वी मालवा क्षेत्र पर अधिकार का उल्लेख है। सातवाहन शासकों के राजा श्री सात नामांकित सिक्के उज्जैन, देवास, होशंगाबाद, जबलपुर में तेवर, भेड़ाघाट, त्रिपुरी से मिले हैं। जबकि वशिष्ठ पुत्र पुलमावी 130 ईस्वी से 154 ईस्वी के बीच सिक्के भेलसा तथा देवास में प्राप्त हुए। इनके अंतिम सातवाहन शासक यज्ञ श्री सातकर्णी के सिक्के उज्जैन, देवास, होशंगाबाद, जबलपुर से मिले हैं। जबकि वशिष्ठ पुत्र पुलवामी 130 से 154 के सिक्के भेलसा एवं देवास में प्राप्त हुए। अंतिम सातवाहन शासक यज्ञ श्री सातकर्णी के सिक्के बेसनगर, तेवर और देवास से प्राप्त हुए। रोम देश के कुछ सिक्के इस काल में मंदसौर, आवारा से प्राप्त हुए। आगे बात करते हैं हम लोग शक राजा के बारे में। कौन सा शक राजा? शक राज्य ये 50 ईस्वी ईसा पूर्व से 300 ईस्वी तक रहा। उज्जैनी का शक राज्य काल दमक वंश संस्थापक था इसका चष्टन या यशोमिति। प्रमुख राजा थे रुद्रदामन, संस्कृत का विद्वान था। गिरनार संस्कृत अभिलेख इसी ने लिखवाया। रुद्रदामन याद रखना। नोट, अंतिम राजा रुद्रसेन था। तृतीय को गुप्त को चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने मारा, रुद्रसेन तृतीय को। शकों का अंत हुआ इसी के साथ। फिर आया कुषाण काल। शहडोल से कनिष्क और होविष्क के सिक्के मिले हैं। वासुदेव के ताम्र सिक्के तेवर जबलपुर से मिले। भेड़ाघाट जबलपुर से कुषाणकालीन बौद्ध प्रतिमाएं तथा मूर्ति लेख मिले हैं। कुषाण शासक बिम कड़फीसस का एक सिक्का विदिशा में प्राप्त मिला है। कुषाणकालीन अभिलेखों में वशिष्क सांची अभिलेख तथा जबलपुर के भेड़ाघाट से प्राप्त दो मूर्ति लेख प्रमुख है। गुप्त काल।
समुद्रगुप्त द्वारा मध्य प्रदेश के अधिकांश भाग तथा नर्मदा नदी की उत्तरी सीमा तक अपना राज्य स्थापित करने की पुष्टि बमनाला तथा सकोर से प्राप्त समुद्रगुप्त के सिक्के से होती है। आगे बात करते हैं कांच। कांच नामक राजा के सिक्के विदिशा तथा सकोर से मिले हैं, जिसे समुद्रगुप्त का भाई उसका ही दूसरा नाम माना जाता है। समुद्रगुप्त ने मध्य प्रदेश से होकर दक्षिण पर आक्रमण किया था। उसने 6 गणराज्यों आभीर, सनकादिक, खारपरक आदि को जीता जो मध्य प्रदेश में थे। एरण सागर से समुद्रगुप्त के प्रांतपति भानुगुप्त का अभिलेख मिला है। गोपीराज का विधवा के सती होने का प्रथम अभिलेख यही है, एरण सागर। एरण अभिलेख समुद्रगुप्त से संबंधित अनुसार एरण सौभोग नगर के नाम से भी प्रसिद्ध है। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वारा शक राजा रूप सिंह को मारकर उज्जैनी को दूसरी राजधानी बनाया था। कुमार गुप्त की मंदसौर प्रशस्ति प्रांतपति बंधु वर्मा द्वारा सूर्य मंदिर हेतु जुलाहा सैनी को दान। गुप्त शासक राम गुप्त के सिंह तथा गरुड़ प्रकार के तांबे सिक्के एरण तथा विदिशा से मिले हैं। आगे बात करते हैं उदयगिरी पहाड़ियां गुफा में उत्कीर्ण चंद्रगुप्त द्वितीय के शोध विग्रह वीरसेन के अभिलेख मध्य प्रदेश में गुप्त सत्ता से स्पष्ट साक्ष्य है। गुप्त संवत 93 का एक अभिलेख सांची के स्तूप में से मिला है। इसमें चंद्रगुप्त द्वितीय के कर्मचारी आम करदव द्वारा कागनाथ बोट सांची के महाविहार का आहार संघ को दान देने का उल्लेख है। स्कंदगुप्त के विंध्य प्रदेश पर प्रभाव को सुपिया रीवा से प्राप्त स्तंभ लेख दर्शाता है। तिगवा का वैष्णव मंदिर, उदयगिरी की गुफाएं व बाघ की गुफाओं का चित्रण गुप्त काल में हुआ है। बाणभट्ट की कादम्बरी के अनुसार हर्षवर्धन ने विंध्य और नर्मदा के उत्तरी भाग में शासन स्थापित किया। अगला है वाकाटक वंश।
वाकाटक वंश संस्थापक है विंध्यशक्ति वंश केतु। राजधानी थी इसकी पुरी वत्स गुलम। प्रमुख राजा हुए प्रवरसेन प्रथम, 4 अश्वमेध किए इसने। प्रवरसेन द्वितीय संतोबद्ध काव्य प्राकृतिक रचना की इसने। सवरसेन गाथा सप्तमी, हरिसेन हरिविजय की रचना की इसने। प्रवरसेन द्वितीय के 12 दान पत्रों में से 7 मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा, सिवनी, बैतूल, बालाघाट, दुर्ग तथा इंदौर जिलों से प्राप्त हुए। औलीकर वंश मंदसौर में। औलीकर वंश के संस्थापक थे जयवर्मन। गुप्त साम्राज्य के विस्तार चौथी शताब्दी का उत्तरार्ध के समय दसपुर मंदसौर में मालवों की एक शाखा औलीकर वंश की स्थापना हुई। मंदसौर शिलालेख के अनुसार यशोधर्मन ने जनेन्द्र, नरोधिपति, राजाधिराज, परमेश्वर आदि उपाधियां धारण की थी। फिर आता है मौखरी वंश। कौन सा? मौखरी वंश मंदसौर। इसके संस्थापक थे यशोवर्मन, हूणों को हराया था इसने। फिर आता है राजपूत वंश, राजपूत युग 600 से 1200 ईस्वी तक। गुर्जर प्रतिहार वंश मालवा में। इसके संस्थापक थे हरीशचंद्र और इसकी राजधानी थी उज्जैन और कन्नौज। इसके राजा हुए प्रमुख मौखरी वंश के। मौखरी वंश में यशोवर्मन हूणों को हराया था। राजपूत युग आया 600 से 1200 ईस्वी तक। इसमें गुर्जर प्रतिहार वंश आया मालवा में। इसके संस्थापक था हरिश्चंद्र और इसकी राजधानी थी उज्जैन, कन्नौज। प्रमुख राजा थे गुर्जर प्रतिहार वंश के नागभट्ट प्रथम, वत्सराज, नागभट्ट द्वितीय, मिहिरभोज, अंतिम राजा था यशपाल। गुर्जर प्रतिहार वंश के महान शासक मिहिरभोज प्रथम 836 से 885 ईस्वी तक ने राज्य को सुसंगठित करते हुए बुंदेलखंड पर पुनः अधिकार कर लिया। मध्य प्रदेश में मिहिरभोज के 2 अभिलेख ग्वालियर से तथा एक अभिलेख ग्वालियर जिले के सारग ताल से मिला है। यह अभिलेख ग्वालियर के स्थानीय प्रशासन तथा व्यापार श्रेणियों पर प्रकाश डालते हैं। मिहिरभोज के समय अरब यात्री सुलेमान आया था। मिहिरभोज की कुछ मुद्राओं में उसे आदि वराह कहा गया है। वराह मूर्ति अभिलेख एरण से हूण राजा मिहिरकुल की मध्य प्रदेश में उपस्थिति दर्शाता है। ग्वालियर अभिलेख में भी उल्लेख है। फिर आता है चंदेल वंश।
चंदेल वंश बुंदेलखंड पर, जुजाक भुक्ति प्रदेश भी बोला जाता है बुंदेलखंड को। इसके संस्थापक थे नन्नुक चंदेल वंश के। प्रमुख राजा हुए धंग। खजुराहो मंदिरों का निर्माता इसने गंडदेव, विद्याधर, गजनबी को भगाया इसने। परमारदेव अंतिम राजा था। धंग के राज्यकाल में खजुराहो के दो श्रेष्ठतम मंदिर पार्श्वनाथ तथा विश्वनाथ का निर्माण हुआ। राजपूत युग में चंदेलों ने खजुराहो के मंदिरों का निर्माण कराया। तो याद रखिए, धंग के समय क्या हुआ? पार्श्वनाथ और विश्वनाथ मंदिर का निर्माण। फिर आया परमार वंश धार में। इसके संस्थापक थे उपेंद्र कृष्ण राज और इसके प्रमुख राजा थे मुंज, सिंधु राजा और सियुक राजा भोज। राजा भोज की बात करते हैं, सबसे महान परमार वंश के राजा थे। भोजताल भोपाल, भोजपुर शिवलिंग, भोजशाल धार का निर्माता है भोज, राजा भोज। 23 ग्रंथ लिखे थे राजा भोज ने। राजा भोज कलम व तलवार का धनी था। फिर आता है कलचुरी वंश। कलचुरी वंश तो इसके संस्थापक थे वाम राजदेव। इसकी राजधानी थी तेवर त्रिपुरी। प्रमुख राजा थे गंगदेव, त्रिलंगाधिपति लक्ष्मीकरण। फिर आया तोमर वंश, तो इसके संस्थापक थे वीर सिंह देव। ग्वालियर थी इसकी राजधानी। इसके प्रमुख राजा हुए मानसिंह और विक्रमादित्य। अब एक तालिका में देख लेते हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख वंश, राजवंश और उनका क्षेत्र। तो ये वंश हो गया और क्षेत्र हो गया। तो कारुस वंश ये बघेलखंड था इनका क्षेत्र। चंद वंश एल साम्राज्य बघेलखंड से बुंदेलखंड था इनका क्षेत्र, ठीक है। फिर शुंग वंश, इनका चंबल, बेतवा, केन नदियों के मध्य का क्षेत्र था। कामर टर्क वंश शकों का उपवंश था, विदिशा बेसनगर था, उज्जैन। नागवंश, बौद्धि वंश जबलपुर विदिशा में था और नागवंश विदिशा ग्वालियर में। मगवंश ये बघेलखंड। अबीर वंश अहिरवाड़ा विदिशा झांसी। वाकाटक वंश विदिशा। ओलीकट वंश दसपुर मंदसौर। मौखरी वंश मालवा दसपुर। परिवारजक वंश बुंदेलखंड। उच्चकल्प राजवंश अंचहारा सतना। शैल वंश महाकौशल। पांडव वंश मेकल प्रदेश अमरकंटक। गुर्जर प्रतिहार वंश ये था उज्जैन में। गुट्टिटल वंश ये मंदसौर में, ठीक है।
तो याद रखिए कारुस वंश बघेलखंड, चंद वंश या यादव वंश, एल वंश ये बघेलखंड से बुंदेलखंड, शुंग वंश नदियों के मध्य का भूभाग चंबल के बेतवा के, कारम टरक टक ये वंश शकों का उपवंश था, ये विदिशा था। नागवंश विदिशा ग्वालियर, बौद्धि वंश ये जबलपुर त्रिपुरा तेवर, मगवंश बघेलखंड, आभीर वंश अहीरवारा विदिशा झांसी, वाकाटक वंश विंध्य प्रदेश, ओलीकट वंश दसपुर मंदसौर, मौखरी वंश मालवा दसपुर, परिवारजक वंश बुंदेलखंड, उच्चकल्प राजवंश अंशहरा, शैलवंश महाकौशल, पांडव वंश मेकल प्रदेश, गुर्जर प्रतिहार वंश उज्जैन, गुट्टीटल वंश मंदसौर। आगे बात करते हैं चंदेल वंश बुंदेलखंड, कच्छ पछाट वंश ग्वालियर, तोमर वंश ग्वालियर, परमार वंश मालवा, बुंदेला राजवंश बुंदेलखंड, होलकर वंश मालवा इंदौर, सिंधिया वंश गुना ग्वालियर और नवाब भोपाल। राजा मानसिंह ने मैग्नैनी के लिए गुजरी महल का निर्माण कराया था। संगीत के प्रसिद्ध ग्रंथ मान कुतूहल की रचना मानसिंह ने की थी। 517 ईस्वी में इब्राहिम लोदी ने ग्वालियर का किला जीता। इसी युद्ध में मानसिंह की मृत्यु हो गई थी। अब बात करते हैं हम लोग मध्यकालीन भारत के बारे में, मध्यकालीन इतिहास के बारे में मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में से भी देखते हैं। सल्तनत काल 1019 में महमूद गजनवी ने मालवा पर आक्रमण किया। गौरी ने ग्वालियर के लोहंग देव सल्लछड़ को हराया। एवक ने परिमल देव को हराकर कलीजर जीता 1202 में। इल्तुतमिश 1210 से 36 तक रहा ने मांडू ग्वालियर मालवा की विजय की तथा उज्जैन में महाकालेश्वर मंदिर को लूटा। इल्तुतमिश ने फिर आया खिलजी वंश के संस्थापक जलालुद्दीन खिलजी थे। जलालुद्दीन खिलजी ने मांडू को लूटा, 1290 से 1296 तक रहा खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने मानिकपुर के हाकिम के रूप में उज्जैन और विदिशा के मंदिरों को लूटा। मालवा के शासक मलहक देव को उसके सेनापति एन उन ओक मुल्क ने हराया। फिर आया गयासुद्दीन तुगलक, ये 1320 से 1325 के प्रांतपति ने दमोह में एक महल बनवाया था। उल्लेख वटियागढ़ शिलालेख में इसका। मोहम्मद तुगलक आया।
1325 से 1351। इसने वाटियागढ़ दमोह में प्राणियों के लिए गोमठ, एक बावड़ी और एक बगीचा बनवाया। वाटियागढ़ संस्कृत अभिलेख से मिलता है इसकी जानकारी। फिर आए तुगलक वंश। फिर है फिरोज तुगलक 1351 से 89 तक रहा, 1389। इसका जिक्र दुलचीपुर सागर अभिलेख में मिलता है। फिर है मुगल काल। मुगल काल तो 1526 में पानीपत के द्वितीय युद्ध, 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, याद रखना, ठीक है, गलत छपा हुआ है। 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध के पश्चात बाबर ने ग्वालियर, चंदेरी, कालपी पर अधिकार कर लिया। मुगल संस्थापक बाबर ने चंदेरी के राजा मेदिनी राय को चंदेरी के युद्ध 1528 में हराकर उसकी पुत्रियों का विवाह हुमायूं और कामरान के साथ कर दिया। कलिंजर का दृढ़ दुर्ग मुगलों के आधिपत्य में है। गुजरात के शासक बहादुर शाह जफर को मंदसौर युद्ध में हराकर बाबर ने पश्चिमी मध्य प्रदेश पर शासन स्थापित किया। हुमायूं काल में बहादुर शाह ने पुनः मालवा पर अधिकार कर लिया, लेकिन हुमायूं ने उसे हराकर मालवा को मुगल शासक के अधीन कर लिया। कलिंजर के चंदेल राजा ने भी हुमायूं की अधीनता स्वीकार कर ली थी। शेरशाह सूरी ये 1540 से 45 तक रहा, ने रायसेन में पूरणमल को साझा देकर मारा। कलिंजर दुर्ग के घेरे के समय यद्यपि शेरशाह अंतिम दिन विजय हुआ, लेकिन विस्फोट में मारा गया वो। बात करते हैं अकबर की। अकबर ये 1555 से 1606 तक रहा। के समय मालवा के शासक बहादुर शाह पर आक्रमण, बहादुर शाह परास्त हुआ। रूपमती ने आत्मदाह किया और बहादुर शाह को अकबर ने अपने नवरत्नों में स्थान दिया। अकबर के समय की महत्वपूर्ण विजय थी गोंडवाना। अकबर के सेनापति आसफ खान ने हमला बोला। दुर्गावती ने परास्त होने के पश्चात कटार घोंपकर, अपनी कटार से ही घोंपकर आत्महत्या कर ली।
उज्जैन के समीप धर्मत युद्ध ये 1658 में हुआ। औरंगजेब ने शाहजादा दारा को पराजित कर बादशाहत की पदवी प्राप्त की। बुंदेलखंड और मुगल संबंध के बारे में बात करें तो बुंदेला शासक सोहनपान ने खंगारों की शक्ति का दमन कर बुंदेला राज्य की नींव डाली। राजधानी ओरछा वीर सिंह ने अबुल फजल की हत्या की थी। चंपत राय का विद्रोह, औरंगजेब की नीति से असंतुष्ट चंपत राय ने विद्रोह किया था। बघेलखंड मुगल संबंध की बात करें तो छतपाल का विद्रोह और स्वतंत्र बुंदेला राज्य की स्थापना यह 1661 से 1707 के बीच हुई। बघेल राज्य क्षेत्र का नाम भत्था था, जो वर्तमान रीवा है। राजा रामचंद्र के समय भत्था राज्य के दरबार में तानसेन तन्ना मिश्रा रहता था। तानसेन का एक नाम अन्य नाम है तन्ना मिश्रा। अकबर के दूत जलाल खान ने तानसेन को रामचंद्र से लेकर अकबर के दरबार में पहुंचाया। भत्था राज्य के अंतिम शासक मार्तंड सिंह थे। तो याद रखिए तानसेन किसके दरबार में रहता था? रामचंद्र के, राजा रामचंद्र के। मध्यकाल में मांडू का स्वतंत्र शासक होशंग शाह था, जिसने होशंगाबाद शहर की स्थापना की। लालगढ़ किला अमझेरा रियासत धार से संबंधित है। अब बात करते हैं हम लोग आधुनिक काल के बारे में। आधुनिक काल, इसे भी मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में बात करते हैं। होलकर वंश, मुगलों के पतन के बाद मालवा पर होलकर वंश का राज स्थापित हुआ। 1727 में मल्हार राव होलकर को मालवा के 5 महलों की सनद पेशवा मिली। 1729 में धार देवास के पवार राज्य को भी सनद मिली। 1730 में मल्हार राव मालवा के सर्वोच्च शासक नियुक्त किए गए। मल्हार राव होलकर की मृत्यु के बाद माले राव होलकर राजा बने। उन्हें तुकोजी होलकर नामक सेनापति महत्वपूर्ण सहयोग दिया उसने। पेशवा बाजीराव 1732 में मालवा शासक सूबा होलकर सिंधिया और पवार के बीच विभक्त कर दिया गया। 1732 ईस्वी में मालवा में निम्नलिखित मराठा राज्यों की नींव पड़ी। इंदौर में होलकर वंश राजवंश, धार में आनंदराव वंश परमार वंश, देवास में बड़ी पांति तुकोजी वंश, देवास में छोटी पांति जीवाजी वंश।
ठीक है, आगे बात करते हैं। 1797 में अहिल्याबाई ने होलकर शासन की बागडोर संभाली। होलकरों ने 1857 की गदर में क्रांतिकारियों का गुप्त समर्थन किया था। होलकर वंश के अंतिम राजा तुकोजी तृतीय के समय इस राज्य का विलय भारत संघ में करके मध्य भारत का अंग बना दिया। अब है सिंधिया वंश। 1731 में मालवा का एक भाग सिंधिया को मिला था। उस समय रानोजी सिंधिया शासक थे। 1765 में महादजी सिंधिया के ने गोहद के जाट राजा लोकेंद्र सिंह जाट से ग्वालियर का किला छीना। महादजी ने ग्वालियर साम्राज्य की स्थापना की। दिल्ली के मुगल सम्राट पद पर शाह आलम को बिठाया। 1794 में दौलतराव सिंधिया महादजी के उत्तराधिकारी बने। सिंधिया वंश की आरंभिक राजधानी उज्जैन थी। दौलत राव ने उज्जैन के स्थान पर ग्वालियर को अपनी राजधानी बनाया 1810 में। अप्रैल 1948 में जीवाजी राव सिंधिया के समय ही मध्य भारत के राजाओं का एक संघ बनाया गया। मध्य भारत का उद्घाटन 28 मई 1948 को जवाहरलाल नेहरू ने किया। आज़ादी के बाद मध्य भारत के पहले राजप्रमुख के रूप में जीवाजी राव को शपथ 18 मई 1948 को दिलाई। अब बात करते हैं स्वाधीनता संग्राम के बारे में। 1818 में मध्य प्रदेश के महाकौशल क्षेत्र में सर्वप्रथम अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह हुआ, जिसका नेतृत्व नागपुर के साथ शासक अप्पाजी भोंसले द्वारा किया गया था। नागपुर के तत्कालीन देशभक्त अप्पाजी भोंसले को अंग्रेजों ने मांडला, बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, नर्मदा, कछार का क्षेत्र छोड़ देने हेतु बाध्य किया। अप्पाजी भोंसले ने अरबी सैनिकों की सहायता से बैतूल के समीप अंग्रेजों से युद्ध किया, किंतु वे पराजित हुए। 1842 में नरसिंहपुर के जमींदार दिलहन शाह तथा हीरापुर के क्रेन शाह ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह किया। खंडवा में सुबोध सिंधु और जबलपुर से जबलपुर टाइम्स के प्रकाशन के साथ राष्ट्रवाद का प्रचार बढ़ने लगा। माखनलाल चतुर्वेदी ने अपने पत्र करमवीर से राष्ट्र चेतना को प्रचार को नई दिशा दी। तो याद रखिए, करमवीर पत्र किसका था? माखनलाल चतुर्वेदी ने निकाला। रहे 1857 की क्रांति। 1857 के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के समय मध्य प्रदेश में सबसे पहले विद्रोह नीमच छावनी में, कहाँ? नीमच छावनी में 3 जून 1857 को पैदल एवं घुड़सवार सैनिकों के द्वारा किया गया। कर्नल सीबी सोबर्स कर्नल सीबी सोबर्स ने राजपूत सैनिकों की मदद से नीमच छावनी के विद्रोह को दबा दिया। ग्वालियर की मुरार छावनी में के विद्रोहों ने सैनिकों ने विद्रोह कर संचार व्यवस्था भंग कर दी। शेख रमजान के नेतृत्व में सागर छावनी में विद्रोह हुआ। गढ़मंडला में शंकर शाह ने विद्रोह किया। 20 जून 1857 को शिवपुरी में विद्रोह हुआ। इसी समय महू छावनी में सादत खान के नेतृत्व में जबरदस्त विद्रोह हुआ और अंग्रेजी सेना परास्त कर दी गई। इसी क्रांति के मुख्य पात्र थी रानी लक्ष्मीबाई, जिन्होंने तत्या टोपे के साथ मिलकर ग्वालियर का घेरा डाला। तत्या टोपे 2 वर्षों तक गुरिल्ला युद्ध लड़ते रहे, लेकिन नरवर के गद्दार सामंत मानसिंह सिंधिया के सामंत थे, ने उन्हें अंग्रेजों के सुपुर्द कर दिया। शिवपुरी में उन्हें 18 अप्रैल 1859 में फांसी दे दी गई तत्या टोपे को। ठीक है, आगे बात करते हैं। तत्या टोपे को शिवपुरी के जंगलों में मेजर मीडे ने षड्यंत्र पूर्वक पकड़ा था। एक और वीरांगना अवंतीबाई ने रामगढ़ रियासत मंडला जिला में झांसी की रानी जैसी भूमिका निभाई और अंग्रेजी सेनापति वार्डन को भागने पर मजबूर किया। अवंतीबाई ने अपनी अंगरक्षिका गिरधारी बाई की कटार से आत्महत्या कर ली। 1857 की क्रांति के समय ग्वालियर नरेश महाराजा जीवाजीराव थे। जबरिया लेवी के युद्ध में चावल आंदोलन रीवा में चलाया गया था। याद रखिए, जबरिया लेवी के युद्ध के विरुद्ध चावल आंदोलन रीवा में चलाया गया था। नरसिंह युवराज चैन सिंह अंग्रेजों के विरुद्ध शहीद हुए राज्य के पहले सेनापति थे। नरसिंह युवराज चैन सिंह अंग्रेजों के विरुद्ध शहीद हुए मध्य प्रदेश के पहले सेनानी थे। आगे बात करते हैं, 1857 की क्रांति के समय मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम विद्रोह बानपुर और सागर में हुआ था। झांसी की रानी 28 जून 1858 को कालपी में ह्यूरोज की सेना के साथ युद्ध करते हुए शहीद हो गई। ह्यूरोज 1857 में विद्रोह में ग्वालियर के सिंधिया और भोपाल के बेगम सिकंदर ने अंग्रेजों का साथ दिया। होलकर ने भी विद्रोहियों को प्रत्यक्ष रूप से सहायता दी। मालवा विद्रोह का केंद्र इंदौर जहां शहादत खान के नेतृत्व में होलकर सैन्य टुकड़ी ने अंग्रेजों के विरुद्ध किया विद्रोह किया अंग्रेजों के विरुद्ध। इस समय इंदौर का रेजिमेंट कर्नल ड्यूरेंड था। 1857 में महू के विद्रोह का नेतृत्व मुराद अली खान ने किया था। मंडलेश्वर सेंट्रल जेल पर विद्रोही सैनिकों ने हमला कर सरकारी खजाना लूट लिया व स्वतंत्र होने की घोषणा कर दी। इस विद्रोह में बंगाल रेजिमेंट के कैप्टन बेंजामिन हेप्स मारे गए। विद्रोहियों ने 2 वर्ष तक यहाँ शासन किया। पश्चिमी निमाड़ के भीमा नायक के नेतृत्व में आदिवासियों की संगठित सेना ने सेंधवा में विद्रोह किया। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के समय दिल्ली के शाहजहां हुमायूं ने वलायती देवती एवं सिंधिया के कुछ सैनिकों की सहायता से एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की तथा फिरोज शाह के नाम से मंदसौर पर शासन किया। कर्नल डूरंड, कर्नल स्टाक्तो, कैप्टन लुडवो और कोप को भोपाल की बेगम सिकंदर ने शरण दी थी। बात करते हैं 1857 के विद्रोही, ये विद्रोही हो गए वो संबंधित स्थल। तो शेख रमजान सागर से संबंधित थे, टंडिया भील खरगोन से संबंधित थे, शंकर शाह एक गढ़ा मंडला से संबंधित थे, राजा ठाकुर प्रसाद राघवगढ़ से, नारायण सिंह रायपुर से, शहादत खान ये महू से, रानी लक्ष्मीबाई झांसी कालपी से संबंधित, सुरेंद्र राय संभलपुर छत्तीसगढ़, तात्या टोपे कानपुर झांसी ग्वालियर, भीमा नायक मंडलेश्वर उज्जैन, रानी अवंतीबाई रामगढ़, झलकारी बाई झांसी लक्ष्मीबाई की अंगरक्षिका थी, गिरधारी बाई अवंती बाई की अंगरक्षिका थी, श्री बहादुर एवं देवी सिंह मंडला से थे। ठीक, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ग्वालियर से भी संबंधित थी। इनकी ग्वालियर में समाधि है, याद रखना, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ है? ग्वालियर में। आगे बात करते हैं राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन। राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन 1899 में लाहौर में संपन्न कांग्रेस अधिवेशन में डॉक्टर हरि सिंह गौर ने न्याय विभाग और शासन को पृथक करने की आवाज़ उठाई। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की गतिविधियों की शुरुआत मध्य प्रदेश में 1904 में हुई। मध्य प्रदेश में राजनीतिक गतिविधियों की शुरुआत 1906 में हुई जबलपुर अधिवेशन के साथ। वर्ष 1916 में मध्य प्रदेश के सिवनी जिले में स्वतंत्रता आंदोलन की शुरुआत हुई।
भारत की पहली अंतरिम निर्वाचित सरकार काबुल अफगानिस्तान में 1915 में गठित की गई। इसके प्रधानमंत्री भोपाल के मौलाना बरकतुल्लाह बने थे। बात करते हैं आगे, राज्य के मगनलाल बांगड़ी ने हिंदुस्तान लाल सेना का गठन कर अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष में भाग लिया था। किसने? मगनलाल बांगड़ी ने हिंदुस्तान लाल सेना बनाई थी। माखनलाल चतुर्वेदी के नेतृत्व में कसाई खाना आंदोलन 1920 में रतीना सागर में चला किया गया था। याद रखिए, कसाई खाना आंदोलन से संबंधित कौन थे? माखनलाल चतुर्वेदी। प्रभाकर डुंडीराज असहयोग आंदोलन के प्रदेश में नेतृत्व करता थे। खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व प्रदेश में अब्दुल जब्बार खान ने किया था। भोपाल रियासत की सीहोर कोतवाली के सामने 1922 में विदेशी वस्तुओं की होली जलाई गई थी। 1930 में नमक सत्याग्रह के समय सिवनी के श्री दुर्गा शंकर मेहता ने गांधी चौक पर नमक बनाकर सत्याग्रह किया था। टूरिया जंगल सत्याग्रह 1930 में सिवनी जिले में दांडी मार्च के समय किया गया था। घोड़ा डोंगरी सत्याग्रह 1930 में ही खंडवा जिले रेलवे स्टेशन से संबंधित है। पंजाब मेल हत्याकांड 1931 ये खंडवा रेल स्टेशन से संबंधित है। याद रखिए, टूरिया जंगल सत्याग्रह 1930 में हुआ, घोड़ा डोंगरी सत्याग्रह 1930 में और पंजाब मेल हत्याकांड 1931 में। बात करते हैं जंगल सत्याग्रह 1930 में ही सिवनी टुरिया सिवनी जिला में, घोड़ा डोंगरी बैतूल में कि आदिवासियों द्वारा घोड़ा डोंगरी में गजन सिंह कोरकू के नेतृत्व में। फिर चरण पादुका नरसंहार 1931 में, चरण पादुका नरसंहार 1931 में हुआ। छतरपुर क्षेत्र में चरण पादुका ग्राम में 6 सेनानी शहीद, मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग कांड कहा जाता है इसे, याद रखना। चरण पादुका नरसंहार 1931 में हुआ, छतरपुर क्षेत्र में हुआ था। चरण पादुका ग्राम में 6 सेनानी शहीद हुए थे इसमें। मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग कांड कहा जाता है इसे। गोली चलाने का आदेश कर्नल फ्रीसर ने दिया था। 1931 में रतलाम में स्त्री सेवा दल की स्थापना की गई। रतलाम में राष्ट्रीय आंदोलन का सूत्रपात स्वामी ज्ञानंद की प्रेरणा से हुआ था। सन 1833 में रायगढ़ नरेश जुझारू सिंह के पुत्र देवनाथ सिंह ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह किया था। झाबुआ में कर वृद्धि विरोधी आंदोलन 1935 में चलाया गया। चरूर हाईवा चावल वसूली विकिरण सीधी जिले से संबंधित है।
1938 में भोपाल राज्य प्रजामंडल की स्थापना हुई थी। भोपाल राज्य प्रजामंडल की स्थापना कभी 1938 में। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में। मध्य प्रदेश में 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत विदिशा से हुई थी। मंडलेश्वर में क्रांतिकारी बंदियों ने जेल तोड़ी तथा भोपाल के नवाब के विरुद्ध भारत छोड़ो आंदोलन छेड़ा। राष्ट्रध्वज फहराने पर पंडित सुंदरलाल को 6 माह की कारावास की सजा हुई। सिवनी जेल में आचार्य विनोबा भावे, सुभाष चंद्र बोस, पंडित द्वारका प्रसाद मिश्र, HV Kamat को बंद किया गया था। याद रखिए, सिवनी जेल में आचार्य विनोबा भावे, सुभाष चंद्र बोस, पंडित द्वारका प्रसाद, HV Kamat को बंद किया गया था। 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्रता के पश्चात मध्य प्रदेश की सभी रियासतों को भारतीय संघ में मिला लिया गया। 1948-49 में राजनीतिक आंदोलन के पश्चात भोपाल के नवाब ने भोपाल रियासत को भारतीय संघ में मिलाने की घोषणा की। 1 जून 1949 को भोपाल राज्य भारतीय संघ में शामिल किया गया। भोपाल का नवाब Hamidullah Khan member of Pensieve का 2 बार अध्यक्ष बनाए गए थे। 1948 में दिल्ली में मध्य भारत के राजाओं के सम्मेलन में जीवाजी राव सिंधिया को राजप्रमुख बनाया गया था। बात करते हैं जबलपुर। जबलपुर 1906 में जबलपुर में कांग्रेस का प्रांतीय अधिवेशन आयोजित किया गया था। इसमें प्रदेश के पंडित रविशंकर शुक्ल, डॉक्टर राघवेंद्र, हरि सिंह गौर आदि ने सक्रिय भागीदारी की थी। राजनीतिक रूप से क्रांतिकारी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए 1907 में जबलपुर में क्रांतिकारी दल का गठन किया गया। 1915 में जबलपुर में होम रूल लीग की स्थापना हुई थी। जबलपुर झंडा सत्याग्रह 1923 में हुआ। जबलपुर में ही झंडा सत्याग्रह की नींव पड़ी। पंडित सुंदरलाल, सुभद्रा कुमारी चौहान, लक्ष्मण सिंह चौहान, नरहरि अग्रवाल आदि 13 अप्रैल 1923 को नागपुर में शुरू इस सत्याग्रह के साथ जबलपुर में पुनः झंडा सत्याग्रह का आयोजन हुआ। सरोजिनी नायडू, मौलाना आजाद जैसी हस्तियां टाउन हॉल पर एक बार फिर तिरंगा लहरा दिया। नमक सत्याग्रह जबलपुर में सेठ गोविंद दास एवं द्वारका प्रसाद मिश्र के नेतृत्व में 6 अप्रैल 1930 को नमक सत्याग्रह की शुरुआत हुई। 1930 में जबलपुर में जंगल सत्याग्रह की शुरुआत हुई, जिसके तहत सेठ गोविंद दास, पंडित माखनलाल चतुर्वेदी और पंडित रविशंकर शुक्ल, पंडित द्वारका प्रसाद मिश्र तथा विष्णु दयाल भार्गव को गिरफ्तार कर मुकदमा चलाया गया था। व्यक्तिगत सत्याग्रह 1939 में जबलपुर में व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू हुआ। त्रिपुरी जबलपुर के निकट है, में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था 1939 में। फिर बात करते हैं चंद्रशेखर आजाद। चंद्रशेखर आजाद, अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद का जन्म मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले में। अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद का जन्म मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले में के भाबरा ग्राम में 23 जुलाई 1906 को हुआ। चंद्रशेखर आजाद ने झांसी ओरछा के बीच सामढीमपुरा के नज़दीक सतार नदी के किनारे पंडित हरिशंकर ब्रह्मचारी के नाम से क्रांतिकारी गतिविधियों का संचालन किया। चंद्रशेखर ने अदालत में अपना नाम आज़ाद, पिता का नाम स्वाधीन, अपना घर जेलखाना बताया था। चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह आदि ने मिलकर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन 1927 में स्थापना की इसकी। चंद्रशेखर आज़ाद ओरछा टीकमगढ़ में कुछ समय भूमिगत रहे थे। ठीक है, तो ये था मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में इतिहास। ठीक है।